थाना कोतवाली शहर पुलीस को मिली बड़ी काम्यावी सूचना मिलते हैं पुलीस ने एक फर्जी दरोगा को किया गिरफतार फर्जी दरोगा काफी समय से लोगों को गुमरा करके पुलीस में नौकरी लगाने के नाम पर उनसे लाखो रुपय की ठगी करके उनको जॉइनिंग लेटर देने का काम कर रहा था मुख्विर की सोचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने फर्जी दरोगा का उग्रफतार किया है पुलिस ने उसके पास से फर्जी जॉइनिंग लेटर भी बरामत किये हैं यूपी पुलिस में नौकरी लगवानी के नाम पर लोगों को ठगने वाला फर्जी दरोगा आज पुलिस के हाथे चड़ गया है पता चला है कि यह फर्जी दरोगा सेंटी हलदौर थाना चेतर का रहने वाला है यहाँ आसपास के लोगों को पुलिस में नौकडी दिलाने के नाम पर काफी समय से उनको विवकूफ बना कर पुलिस में नियुक्ती दिलाने के बाद कहकर ठगी करने का काम कर रहा था जब कई लोगों को इसने ठग लिया तो लोगों ने इसकी शिकायत पुलिस से की पुलिस ने मुखिवीर की सुचना पर आजधानक उतवाली शहर से इसे गिरफतार किया है पुलिस पूश्टाच में पता चला है कि सेंटी जिले में कई लोगों से पुलिस में नियुक्ती दिलाने के नाम पर फरजी जोइनिंग लेटर बना कर उन्हें पुलिस वर्दी पहनाने का भरोसा दे कर लाखो रुपे की ठगी कर रहा था स्पी सीटी परवीन रंजन सी ने बताया कि पुलिस ने सेंटी के पास से फरजी जोइनिंग लेटर बरामत किया है साथ ही इसे पहले भी इसे कई लोगों से लाखो रुपे उनसे नौकरी दिलवाने का दावा कर उन्हें ठगने का काम कर रहा था पुलिस ने यह भी बताया कि यह काफी समय से इस काम को कर रहा था इससे पहले यह नकली वर्दी दिल्वानी के नाम पर जेल जा चुका है बहराल पुलिस ने इसे गिरफतार करके जेल भेजनी की कवायत में चुट गई है कॉलेटर दिया था आपने इनको कैसा किसको बढ़ते कराने के लिए दिया था क्या कहा था कैसा कोलेटर कैसे दिया था कंप्यूटर वादा टाइप किया हुआ अच्छा बढ़ती कितनी बार पहनी थी अब इससे पहले भी आप गाउं में आये थे बर्दी बेन के एक दो बार पहनी था कोलेटर कासे बनवाया था तुमने थाना हलदावर च्छेत्र निवासी सैंटी कुमार जो की सेरपूर का ल्याण गराम थाना हलदावर का रहने वाला है कल कोत्वाली नगर पुलिस ने इसकी गिरफतारी की जिसने की फरजी पुलिस उपने रिच्छा की वर्दी पहनी हुई थी कि पुलिस विभाग में नौकिरी लगवाने के नाम पर आम लोगों से दोखा धड़ी करके पैसे लेता था फरजी जॉइनिंग लेटर देता था दो लोगों को जॉइनिंग लेटर कल देने आया था जिस सूचना पर पुलिस ने इसकी गिरफतारी की पूर्ग में भी विगट वर्षिया तीन लाग सत्तर हजार रुपया एक बेक्ट से लेकर उसकी भी नौकिरी लगवाने के लिए इसी तरह से प्रयास्टिस ने किया था दोखा रड़ी करने का उसमें भी भुकर्दमा लिखा गया था और उसकी गिरफतारी की गए था हरपल बखबर